हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा छठी की हिंदी पाठ सात नदी कंधे पर। सो, इसमें हम देखने वाले हैं इसका प्रश्न उत्तर। एक्सप्लेन मैंने पहले ही कर दिया है सो आई होप कि आपने देख लिया होगा, नहीं देखा होगा तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो, वहाँ पे आपको सारा मिल जाएगा। सो इसका साइंस, ज्योग्राफी, इंग्लिश, हिंदी आपको मिल जाएगा, मराठी भी मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसका प्रश्न उत्तर देखते हैं एक एक करके डिटेल में। देखिए, बालक किसको कंधे पर लाना चाहता है? पहला क्वेश्चन है, तो नदी को। बालक किसके साथ नहाना चाहता है? मित्रों के साथ। वह नदी का परिचय किससे कराना चाहता है? भद्रजनों से। दूसरा क्वेश्चन है, यहाँ पे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए, जिसमें पहला क्वेश्चन है, बालक नदी के उस पार खड़े खड़े क्या करना चाहता है? बालक नदी के उस पार खड़े खड़े मम्मी मम्मी चिल्लाना चाहता है। बच्चे तो होते ही ऐसे हैं ना, कुछ करते हैं तो मम्मी पापा को दिखाना चाहते हैं, मस्ती करते हैं। तो शाम ढलने पर बालक क्या करता? शाम ढलने पर बालक नदी को उठाकर अपने कंधे पर रखवाता और जहाँ से उसे लाया था वहीं रखाता। बालक मित्रों के साथ किस प्रकार नहाना चाहता है? वह मित्रों के साथ कूद कूद कर और उछल उछल कर नहाना चाहता है। बालक नदी को कहाँ बहाना चाहता है? बालक नदी को अपने घर के ठीक सामने बहाना चाहता है। बालक सबको किस लिए आमंत्रित करता? बालक सबको नदी में नहाने के लिए आमंत्रित करता। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में लिखिए। एक ही शब्द में आपको आंसर देना है। बालक किसको कंधे पर लाना चाहता है? नदी को। बालक किसके? अच्छा, ये वही क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट हो गया है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन यहाँ पे बाय मिस्टेक रिपीट हो गया तो उसको छोड़ दीजिए। अब यहाँ पे हम देखते हैं, कविता में आए हुए लयात्मक शब्दों को ढूंढ कर लिखिए। जैसे उदाहरण लयात्मक, जैसे बहाते बहाते, तो देखो यहाँ पे कविता में दिया हुआ था मस्ताते, चिल्लाते, रखवाते, रखाते, करवाते, इतराते, ठीक है ना। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अगर हमारे, क्या था लाइन में हमने देखा कविता में क्या था, अगर हमारे बस में होता, तो यहाँ पे आएगा ये नदी उठाकर घर ले आते, अपने घर के ठीक सामने, यहाँ पे आएगा सामने, उसको हम हर रोज़, यहाँ पे आएगा हर रोज़ बहाते। देखिए यहाँ पे क्या आएगा, कूद कूद कर, उछल उछल कर। यहाँ पे ऐसे आपको दिया रहेगा तो या तो आपको भरना रहेगा या फिर आंसर आपको अगर दिया रहेगा अलग से लिखना तो आप अलग से भी लिख देना, ठीक है। वैसे अगर आपको यहाँ पे दिया रहेगा फिलिंग द ब्लैंक्स तो उसी में आपको ये लिख देना रहेगा, ठीक है। अपने मित्रों के साथ नहाते, है ना, नहाते होगा।
यहाँ पे आपको याद रखना है, ये च की जगह न आएगा, नहाते। एक मिनट में आपको अच्छे से लिख के बताती हूँ, ऐसे आएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। उचित जोड़ियाँ मिलाइए। जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसका आंसर दिया हुआ है, एक का घ, दो का घ, तो देखो यहाँ पे एक का घ, तो घ कौन सा है, ये खड़े खड़े उस पार नदी के, मम्मी मम्मी हम चिल्लाते, शाम ढले फिर नदी उठाकर, नदी आ गई चलो नहाने, आमंत्रित सबको करवाते। उसका उत्तर यहाँ पे दिया गया है। व्याकरण और भाषा अभ्यास में देखते हैं, निम्नलिखित शब्दों के बहुवचन रूप लिखिए। नदी नदियाँ, कंधा कंधे, बहाता बहाते। निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखिए। घर का क्या होगा, गृह, नदी का सरिता, आमंत्रित निमंत्रित, शाम संध्या, मम्मी का माता, मित्र सखा, झटपट जल्दी जल्दी, इतराते इठलाते, ठीक है, ये सब आंसर होगा इसका। क्या दिया था इसमें, समानार्थी शब्द है ना, तो समानार्थी मतलब पर्यायवाची, एक समान अर्थ वाले शब्द। निम्नलिखित शब्दों के विपरीतार्थक शब्द लिखिए। खड़े खड़े, बैठे बैठे, तो ये क्या है, विपरीतार्थक मतलब कि क्या है, अपोजिट, विरुद्धार्थी शब्द। विपरीत शब्द मतलब अपोजिट यानी कि विरुद्धार्थी शब्द या विलोम शब्द। खड़े खड़े का क्या होगा विलोम शब्द, इसका उल्टा बैठे बैठे, यहीं वहीं, उपस्थित का अनुपस्थित, झटपट धीरे धीरे, सामने पीछे, भद्र का अभद्र। निम्नलिखित शब्दों के अनुस्वार या अनुनासिक शब्द, अनुनासिक लगाकर, अनुनासिक लगाकर शब्द लिखिए। यानी कि देखो क्या करना है आपको, अनुस्वार यानी कि कहाँ पे चंद्राकार आएगा, कहाँ पे ऊपर बिंदु आएगा, वो लिखना है आपको। जैसे कि देखो मित्रों, यहाँ पे क्या है मित्रों, तो सही नहीं है, ऊपर एक डॉट आएगा तो मित्रों। यहाँ पे कधे लिखा हुआ है तो कधे, तो आपको एक डॉट देना है उस पर, तो क्या हो जाएगा कंधे। जहाँ, तो यहाँ पे देखो ऊपर चंद्राकार बिंदी देंगे तो होगा जहाँ। यहाँ पे देखो आमंत्रित, जनों का जनों, तब ये सही होगा ना। सो यहाँ पे हमारा ये ख़त्म होता है क्वेश्चन आंसर। चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए बच्चों, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। बेल आइकन प्रेस करोगे तो आपको थ्री ऑप्शन आएगा। पहला ऑप्शन रहता है ऑल का, ऑल पे क्लिक करना, ठीक है, उससे आपको सारे नोटिफिकेशन मिलेंगे जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँगी तो। और वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, शेयर करना ना भूलें, ठीक है, उनको ज़रूर शेयर कर दीजिए, उनको भी हेल्प मिल जाएगी। ओके, कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। आपको कोई और स, आपके कोई लेसन जो आपको टफ लग रहा है उसका वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो।